Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ गोर्जस लंदन का skin polishing bleach, herbal bleach है, बिल्कुल भी साइड इफेक्ट नहीं है। इसके लिए मैंने सबसे पहले स्किन पे इस तरीके से गुलाब जल को लगाया है एंड फेस को इस तरीके से बैंड लगा देंगे एंड टॉवल लगा देंगे ताकि कस्टमर के कपड़ों पे कोई प्रॉब्लम ना ना आए। तो आज हम बताएंगे आपको ड्राई स्किन पे ब्लीच करने का सही प्रोसेस क्या है और ब्लीच किस तरीके से करने चाहिए ताकि आपकी स्किन डैमेज ना हो। हम लोग बहुत सारी गलतियां करते हैं ब्लीच करते वक्त, जिसकी वजह से हमारी स्किन पे डार्क स्पॉट्स आ जाते हैं, स्किन डैमेज होने लगती है, डल होने लगती है एंड झुर्रियाँ रिंकल्स की प्रॉब्लम आती है, एजिंग आ जाती है। तो ब्लीच को कुछ इस तरीके से कीजिए जिससे कि अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आपका ड्राई स्किन में क्या होता है, अगर आपका जो नमी है स्किन का वो निकलने लग जाए तो आपको एजिंग की प्रॉब्लम बहुत जल्दी आ जाती है। और ब्लीच में बहुत हार्ड केमिकल होता है जिसकी वजह से हमारा स्किन का जो नमी होता है वो ख़त्म होने लगता है। तो ड्राई स्किन पे ब्लीच करते टाइम इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपकी ड्राई स्किन डैमेज भी नहीं होगी, बहुत अच्छे से ग्लो करेगी और काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको ब्लीच का। तो सबसे पहले मैंने इस तरीके से बी वन का aloe vera cleansing milk apply किया है जो कि ड्राई स्किन के लिए स्पेशली बनाया गया है। तो अगर आप ड्राई स्किन पे ब्लीच कर रहे हो तो इस क्लिनजिंग मिल्क से पहले अच्छे से स्किन को साफ़ करोगे। तो सबसे पहले साफ़ करने के लिए हमने क्या किया था, गुलाब जल से पूरे फेस को भिगाया, फिर मैंने ग्लिसरीन लिया और पूरे चेहरे पे लगा दिया। ग्लिसरीन क्यों लगाया था? क्योंकि ग्लिसरीन लगाने से क्या होता है कि आपकी स्किन में जितनी भी डेड स्किन होती है जो कि जिद्दी स्किन के साथ चिपक गई होती है वो निकलती नहीं है, तो ग्लिसरीन उनको फुलाने का काम करता है और आपकी स्किन से ईजिली डेड स्किन को, डर्ट को, धूल को रिमूव करने में हेल्प करता है। तो जब भी आप क्लिनजिंग मिल्क कर रहे हो कस्टमर पे पूरा Facial कोई भी प्रोसेस अप्लाई करना है तो ग्लिसरीन ऐड करके क्लिनजिंग मिल्क के साथ फेस को अच्छे से क्लीन करें। क्लीन करने के लिए पूरे फेस पे क्लिनजिंग मिल्क लगा के इस तरीके से अच्छे से मसाज किया है। मसाज मसाज को आपको कम से कम पाँच मिनट करना है और करने के बाद आपको अच्छे से इसको रिमूव करना है। उसके बाद हम लोग ब्लीच का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं, नोज़ पे मैंने मसाज किया, आइज़ के नीचे, आइज़ के ऊपर, फोरहेड पे, चिन पे, अपर लिप्स पे, सब जगह मसाज करना है और बिल्कुल हल्के हाथों से करना है ताकि कस्टमर को बिल्कुल भी दिक्कत फील ना हो। इस तरीके से आपको कम से कम पाँच मिनट चेहरे पे मसाज देना है। काफ़ी टाइम से Facial की रिक्वेस्ट आ रही थी तो अब मैं सारी वीडियोज पार्लर से रिलेटेड आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो थोड़ा लेट हो गया उसके लिए वेरी सॉरी गाइस। तो चलिए स्टार्ट कर रहे हैं, सॉरी यहाँ पे मैंने क्लिनजिंग मिल्क अप्लाई कर दिया और कैमरा को सेट करने चली गई थी एंड कॉल आ रहा है बीच बीच में, तो काफ़ी सारे क्लाइंट्स का कॉल आ रहा है तो उसको मैंने अटेंड किया और फिर आप आके दोबारा से यहाँ पे मसाज स्टार्ट कर दिया अपना। तो इस तरीके से पूरे फेस पे क्लिनजिंग मिल्क से मसाज किया है जी, और सारी डर्ट्स अच्छे से बाहर निकल चुकी हैं। अब इसको हम लोग इस तरीके से स्पंज की मदद से पोंछ लेंगे, पूरे चेहरे को अच्छे से क्लीन कर लेंगे।
तो इस तरीके से मैंने क्लीन कर लिया है। अब हम लोग Bleach अप्लाई करेंगे। तो Bleach यहाँ पे ये एक्टिवेटर है एंड ये गोर्जियस लंदन का Bleach है, ये साथ में ही दिया हुआ है। इसको मैंने मीशो से मंगाया था और काफ़ी अच्छा रिजल्ट है इसका। अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो आप ये वाला Bleach ले सकते हो, इससे आपके स्किन पे कोई साइड इफेक्ट नहीं आएगा। सेंसिटिव स्किन स्किन के लिए स्पेशली ये बनाया गया है, तो बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका। मैंने काफ़ी क्लाइंट्स पे किया है और बहुत अच्छा रिजल्ट आया, सब हैप्पी होके गए हैं। और यहाँ पे आप जैसा कि आपको पता है कि ग्रेटर नोएडा मैंने नया पार्लर ओपन किया है, दो से तीन मंथ में मेरा पार्लर बहुत अच्छा चल रहा है। जितना गाँव पे चलता था उसके हिसाब से बहुत अच्छा चल रहा है। तो इस तरीके से मैंने पूरे फेस पे Bleach को अप्लाई कर दिया। Bleach लगाने के बाद से आपको क्या करना है, ध्यान से देखिएगा। तो इस तरीके से ब्रश की मदद से मैंने पूरे फेस पे अप्लाई तो कर दिया है। अब क्या करना है, गर्दन पे भी जो एक्स्ट्रा Bleach बचा हुआ था गर्दन पे और जितना पार्ट दिख रहा है उस पर अप्लाई करके फिंगर की मदद से अच्छे से Bleach को इस तरीके से लगा लेंगे। इससे क्या होगा कि स्किन स्किन में अच्छे से Bleach का जो वर्क है वो करेगा। अगर आप फिंगर से इस तरीके से मिला देते हो तो, मिक्स कर लेते हो तो। तो इस तरीके से पूरा मिला दिया है। अब क्या करना है आपको, आईब्रोज के ऊपर अगर हल्का फुल्का Bleach लगा है तो उसको रिमूव कर दीजिए, नहीं तो आपकी आईब्रो जो है वो ब्राउन हो जाएगी एंड आईब्रो ब्राउन हो जाएगी तो काफ़ी अच्छा नहीं लगेगा, बहुत बेकार लगेगा, इसलिए आईब्रो के ऊपर से हटा दिया। अब हम लोग वेट करेंगे पंद्रह मिनट तक। पंद्रह मिनट के बाद हम लोग मसाज करेंगे इस क्रीम, इस अरोमा मैजिक मसाज क्रीम से Facial स्टेप के साथ पूरे फेस को मसाज देंगे। तो पंद्रह मिनट यहाँ पे हो चुका है। पंद्रह मिनट के बाद मैं यहाँ पे इस तरीके से पूरे फेस को क्लीन कर रही हूँ, Bleach को रिमूव कर रही हूँ। तो अच्छे से रिमूव करने के बाद से बीच बीच में कॉल आते जा रहा था और आज लग रहा था आज सारा कॉल आज ही आ जाएगा मेरे पास। और साथ के साथ मैं बात करते करते इस तरीके से क्लीन कर रही थी पूरे फेस को। और आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा ग्लो आ गया पहले का और अभी का, आप मिला के देखना पहले जो मैंने स्टार्ट किया था और अभी। Bleach करने से ऐसा नहीं होता कि आप एकदम से गोरे हो जाओगे, आपकी स्किन एक शेड लाइट हो जाती है एंड ग्लो करने लगती है, साइन आ जाता है चेहरे में। और जो Facial हेयर होते हैं वो स्किन के हिसाब से मैनेज हो जाते हैं एंड स्किन के कलर में आ जाते हैं, इसलिए हम लोग Bleach करते हैं। Bleach करने का मतलब ये नहीं होता कि आपको बहुत ज़्यादा फेयर लुक मिल जाएगा, आप काले से एकदम गोरे हो जाओगे, ऐसा कुछ भी नहीं होता। बस स्किन को लाइट एंड ग्लोइंग करने के लिए हम लोग Bleach अप्लाई करते हैं। बट अलग अलग स्किन पे अलग अलग टाइप से Bleach करना चाहिए। सबके सबके स्किन पे एक जैसे Bleach करोगे तो आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा और बहुत हद तक आपकी स्किन ख़राब हो सकती है, डैमेज हो सकती है और बहुत साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है। इसलिए Bleach करते टाइम काफ़ी बातों का ध्यान रखना चाहिए। Normal dry and oily skin पे अलग अलग टाइप से आपको Bleach करना होता है। अभी मैंने अरोमा मैजिक मसाज क्रीम से मसाज करना स्टार्ट कर दिया। पहले गुलाब जल से अच्छे को अच्छे से स्किन को भिगोया है, फिर पूरे फेस पे सर्कुलर मूवमेंट में फर्स्ट स्टेप के साथ इस तरीके से मसाज दे रही हूँ। आइज़ पे रिंग फिंगर से मसाज करना होता है क्योंकि रिंग फिंगर से हमारे आइज़ पे कम प्रेशर आएगा और अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। और जो हमारी रिंकल्स होती हैं उसको भी रिमूव करने में काफ़ी हेल्प करता है। रिंग फिंगर से बिल्कुल हल्के हल्के से मसाज करना है। ठोड़ी पे कुछ इस तरीके से, अपर लिप पे इस तरीके से, नोज पे कुछ इस तरीके से। वीडियो मैंने थोड़ा सा फास्ट किया था क्योंकि बहुत लंबी हो गई थी वीडियो। आइज़ पे इस तरीके से करना है।
फोरहेड पे इस तरीके से मसाज करना है आपको। यहाँ पे आपको फास्ट दिख रहा है क्योंकि वीडियो फास्ट किया हुआ, आपको बिल्कुल हल्के हाथों से और आराम आराम से करना है। ओके, गर्दन पे और गर्दन के आसपास भी पूरा मसाज करना है आपको, बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। उसके बाद सेकेंड स्टेप में हम लोग इस तरीके से मुट्ठी को बंद करेंगे और अपना पूरे फेस पे मसाज देंगे। इससे हमारी स्किन पे थोड़ी सी प्रेशर पड़ती है, जिससे कि हमारी जो क्रीम है वो अच्छे से स्किन में एब्जॉर्ब होती है। एंड नोज़ पे, अपर लिप्स पे, ठोड़ी पे एक ही मूवमेंट में मसाज करना है, एक ही स्टेप है। एंड सारे स्टेप के बाद से आपको सर्कुलर मूवमेंट में मसाज करना ही करना है। तो ये हमारा सेकंड स्टेप कंप्लीट हुआ, सर्कुलर सर्कुलर मूवमेंट में मसाज कर दिया हमने। उसके बाद हमने थर्ड में इस तरीके से किया। इससे आपकी स्किन में अच्छे से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और आपका स्किन ग्लो करने में हेल्प करता है। थोड़ा थोड़ा पानी लेके साथ के साथ मसाज करेंगे, चाहो तो आप गुलाब जल भी ले सकते हो। तो इस तरीके से मसाज कर दिया मैंने। फोर्थ में इस तरीके से करें, एक दो स्टेप मिस हो गया था क्योंकि वीडियो कट गया था और मैंने ध्यान नहीं दे पाई। तो इस तरीके से पूरे फेस पे मसाज कर रही हूँ। इस तरीके से बहुत तेज़ी से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे आपकी स्किन में डार्क स्पॉट्स वगैरह जो होते हैं उसको रिमूव करने में काफ़ी हेल्प मिलती है। प्रेशर पॉइंट देना बहुत ज़रूरी होता है। प्रेशर पॉइंट पे अलग सी वीडियो बनी हुई है, अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ जाके चेकआउट कर लीजिएगा। अब हम लोग लास्ट में प्रेशर पॉइंट देते हैं। इस तरीके से आपको चिन पे, अपर लिप्स के आसपास, नोज़ के आसपास, आइज पे, फोरहेड पे इस तरीके से मसाज करना होता है। यहाँ पे लाके प्रेशर देना होता है एंड चिक बोन्स के नीचे प्रेशर देना है एंड गर्दन के आसपास आप फील करोगे कि धक धक सी आवाज़ आएगी, मतलब सॉरी आवाज़ नहीं आएगी, फील होगा आपके फिंगर्स में, वहाँ पे आपको प्रेशर देना है, फिंगर से दबा के रखना है। इससे क्या होगा, आपकी स्किन में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा और बहुत तेज़ी से ग्लो आता है। तो प्रेशर पॉइंट देना बहुत ज़रूरी होता है। ध्यान से देखिए, जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही आपको भी करना है। तो पूरे फेस पे मैंने अच्छे से मसाज दिया, फिर इसको रिमूव क्लीन कर लेंगे एंड गुलाब जल लगा के अच्छे से टैप टैप करके पोंछ लेंगे। इसके बाद मैंने इनका थ्रेडिंग भी किया था, उसकी भी वीडियो बनाई हुई है, तो वीडियो पोस्ट होगी कल के वीडियो में। तो इस तरीके से मैंने क्लीन कर लिया है एंड गुलाब जल पूरे फेस पे लगा दिया था। पाँच से दस मिनट के बाद ही आपको ग्लो देखने को मिलने लगता है, अच्छी सी साइन आ जाती है चेहरे में एंड एक दिन के बाद तो अच्छा सा ग्लो आएगा। ये आपको पंद्रह दिन तक ऐसे का ऐसे रहता है। तो अच्छे से मैंने इनको साफ़, चेहरे को साफ़ कर दिया था। Thanks for.